कुछ दिनों से आपको एक न्यूज़ लगातार सुनने को मिल रहा है कि F&O Trading बंद होने वाला है या उसके पीछे क्या तथ्य है पूरा डिटेल में जानेंगे। और ये, ये जो न्यूज़ है इसके ऊपर आप किस तरीके से ट्रेड कर सकते हैं, अपने आप को सेव कर सकते हैं, आइए जानते हैं। सबसे पहली बात है कि सेबी ने एक सजेशन पैनल को एक नियुक्त किया था, जिन लोगों ने कुछ सजेशन दिए, उनमें से कुछ सात सजेशन थे। सबसे पहला जो सजेशन था, उन्होंने कहा कि F&O का जो आपका लॉट साइज है उसका जो रकम है उसको बढ़ाना। जैसे फिलहाल लॉट साइज लगभग पाँच लाख रुपए के आसपास है, उसको बढ़ा के उन्होंने सजेस्ट किया कि ही इसको बीस लाख से तीस लाख के दरमियान किया जाए। अगर ऐसा होता है तो क्या होगा? दूसरा न्यूज है, हफ्ते में जो पांच एक्सपायरी है इसको पांच एक्सपायरी ना रख के केवल एक एक्सपायरी किया जाए। तो वापस आते हैं हमारे पहले वाले न्यूज पे, जो कि कह रहा है कि F&O का जो लॉट साइज है उसको पांच लाख से बढ़ाकर बीस लाख से तीस लाख किया जाए। इसके पीछे उनका मंशा पहले समझ लीजिए। वे चाहते हैं कि लोग जो ओवर ट्रेड कर लेते हैं वो ट्रेडिंग बंद हो। खासकर बातें हो रही ऑप्शन बायर्स की। ऑप्शन बायर्स जो बहुत ज़्यादा हीरो जीरो ट्रेड करते हैं, बहुत ज़्यादा ओवर ट्रेडिंग कर लेते हैं, उनके लिए वो ज़्यादा इफेक्टिव होगा ताकि उनका पैसा सबसे ज़्यादा वहाँ पे कम नुकसान करे। अगर ऐसा होता है तो क्या-क्या होगा, इसको एक बार पहले से समझ लीजिए। फिलहाल जिस तरीके से बैंक निफ्टी में आपका लॉट साइज है पंद्रह का क्वांटिटी है, निफ्टी में पच्चीस का है, इत्यादि इत्यादि। इसमें जो कहा गया है कि अगर ऐसा होगा, अगर नंबर्स अगर बढ़ जाते थे, अगर आपका अगर लॉट साइज बढ़ जाएगा तो फिर आपका वहाँ पे पैसे का निवेश भी बढ़ जाएगा, जिससे कि आप काफ़ी सोच समझ के फिर आप ट्रेड करने के लिए जाएंगे। इसलिए वहाँ पर अभी इस बात के मुद्दे पर ये सब ये अब तक एक सजेशन है। पंद्रह जुलाई को इसके बारे में और डिटेल चर्चा होगी, कौन से सजेशन को रखना है पूरे डिटेल में इसको चर्चा और किया जाएगा, और शायद बजट आने से पहले शायद इसको इम्प्लाई भी कर दे। लेकिन इसके पीछे सबसे पहले आपको एक बात देखना पड़ेगा कि अगर ये इम्प्लीमेंट हो जाता है तो यहाँ पर F&O करने वाले जो बायर्स हैं उनकी मुसीबतें थोड़ी सी बढ़ जाएगी। लेकिन इस मुसीबत को भी अगर ठीक तरीके से सीख के अगर टैकल किया जाए तो सबसे ज़्यादा बेहतरीन हो सकता है। अगर आपको वीडियो अच्छा लगे तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा। आपसे मैं अगले वीडियो मिलता हूँ, तब तक के लिए जय हिंद।